हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. Test series के सॉल्यूशंस JEE Adv में बात करते हैं। सेवन टेस्ट जिसमें टॉपिक कवर करने वाले magnetic effect, magnetic effect of current, magnetism, EMI, AC and capacitance. तो एसी में अपना पहला जो पैराग्राफ क्वेश्चन है उसमें आई एम्पियर करंट जो है वो फ्लो कर रही है लूप एबीसी, ये A B C D E F G H I इसमें है ना, और इसमें width L metre A shown in figure, other corner A of loop lies at origin. ठीक है, तो जो ए कॉर्नर है वो तो ओरिजिन पे है, है ना। अब आपको यहाँ बताना है कि unit vector in the direction of magnetic field at centre of cube of width L, है ना। अब ये एल जो है सारी साइड की लेंथ है, तो इसके सेंटर पे टोटल मैग्नेटिक फील्ड कितना है वो आपको बताना है। देखो यहाँ थोड़ा सा अगर आप सिमेट्री से समझोगे ना तो सेंटर यहाँ कहीं होगा, सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा अपने पास, सेंटर आ जाएगा L by two comma L by two comma L by two, ये सेंटर का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। ठीक है, तो सेंटर को अपन ओ बोल देते हैं। अब इस ओ पॉइंट पे ये जो चारों वर्टिकल साइड है ना, देखो जी एच जितना फील्ड प्रोड्यूस करेगी उसका अपोजिट डायरेक्शन में कौन प्रोड्यूस करेगा, जी एच का फील्ड ऐसा आएगा तो सी बी का जस्ट उसके अपोजिट आएगा, क्योंकि ये पॉइंट इन दोनों से सिमेट्रिकली लोकेटेड है, इन दोनों साइड से, और इक्वल डिस्टेंस पर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, एक पॉइंट की इस तरफ और एक पॉइंट इसके इस तरफ है, है ना। इसका लॉजिक मैं आपको लिख देता हूं कि जैसे मान लो दो वायर हैं, दोनों में करंट सेम डायरेक्शन में, और जो बीच का पॉइंट है ना उसमें हमेशा नेट फील्ड जीरो आता है। ये कंसेप्ट तो आपको पता है ना। इस कंसेप्ट को यूज करोगे तो same I current, I current, ये डिस्टेंस डी और ये डिस्टेंस डी, तो इसका मतलब आ, ये डिस्टेंस, ये दोनों करंट एक दूसरे के फील्ड को कैंसिल करेगी ना, तो इसका मतलब जी एच से किसका फील्ड कैंसिल होगा, सी बी का। इसी तरह से डी ई से किसका फील्ड कैंसिल होगा, एच ई का। तो ये चारों तो एक दूसरे को फील्ड को कैंसिल कर देगी। अब अपन बात करते हैं ई एफ का फील्ड किधर आएगा, तो देखो बी जो ई एफ ने प्रोड्यूस किया होगा, ई एफ में करंट you है ना, तो इस पे फील्ड ऐसे जाएगा। थोड़ा सा एक रूल लगाओ कि वायर में करंट ऐसे है, सेंटर इस जगह है थोड़ा सा पीछे, तो यूं ऐसे हाथ ऐसे जाएगा ना, तो देखो इसमें डायरेक्शन आएगी माइनस के और माइनस जे, तो ये हो जाएगा minus J minus K by root two, है ना, मतलब यूनिट वेक्टर आएगा इसका, ठीक है। अब उसके बाद जो एफ ई है उसका ए बी की अगर बात करें तो ए बी जो है, ए बी का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका यूनिट वेक्टर क्या आएगा, वैल्यू वाइज दोनों सेम आएंगे ना। अब यूनिट वेक्टर क्या आएगा देखना, इसमें करंट you है ना, तो इसमें करंट you है, तो पॉइंट इस वायर में करंट ऐसे है, पॉइंट यहां है, तो देखो राइट हैंड रूल के हिसाब से ऐसा आएगा, ऐसे आएगा मतलब कि minus J plus K K by root two. इसी तरह से आप जी एच वायर जिसमें करंट ऐसे है, अब जी एच वायर में क्या हो जाएगा इस केस में, जी एच वायर में देखना, जी एच वायर में जो फील्ड है वो इस तरह से पॉइंट जो है वायर से इधर नीचे है ना, तो करंट यूँ तो ऐसे ऐसे लाइन यूँ घूमेगी, जैसे मान लो वायर करंट ऐसे है तो फील्ड यूँ जाएगा ना, अब अपना सेंटर यहाँ आ रहा है तो ये डायरेक्शन आएगी मैग्नेटिक फील्ड की, है ना। ये जी एच वायर की करंट है और इस ओ सेंटर ओ यहाँ पे है, तो इसमें देखो कौन कौन से कंपोनेंट बन रहे हैं, माइनस एक्स और माइनस जे, तो ये बन जाएगा minus J minus I by root two. और इसी तरह से जो जी एच के बाद सी डी वायर है, सी डी वायर का फील्ड बनेगा minus of J plus I by root two. तो इनके केवल यूनिट वेक्टर लिख दो कि उसने आपसे यूनिट वेक्टर ही पूछा है फाइनल का। तो यूनिट वेक्टर जब आप देखो, देखो ये सॉरी प्लस आई आएगा इसमें, है ना, तो देखो इसमें प्लस आई माइनस आई कट जाएगा, प्लस के माइनस के कट जाएगा, तो सारा जो यूनिट वेक्टर है वो कौन सा बच रहा है फिर, माइनस जे के, माइनस जे के बचेगा। इसका मतलब फाइनली यूनिट वेक्टर जो है वो माइनस जे डायरेक्शन में होगा। इसका मतलब इस पे टोटल फील्ड की जो डायरेक्शन होगी वो माइनस जे के अलोंग होगी, किसमें, सेंटर पॉइंट जो यहाँ पे सेंटर है ना, ये वाला सेंटर ओ, उस पे। ओके, इसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन आपसे पूछा है कि इसमें कितना टॉर्क लगेगा, है ना, तो टॉर्क का यूनिट वेक्टर पूछा है। देखो टॉर्क के लिए सबसे पहले अपन फोर्स देखते हैं, तो इसमें जो फोर्स होगा ना, है ना, यहाँ पे अगर अपन बात करें, अब देखो इसमें क्या होगा, यहाँ फोर्स जो होगा, सबसे पहले देखो मैग्नेटिक फील्ड किधर लगा इसने, जे के डायरेक्शन में इसने मैग्नेटिक फील्ड लगाया, तो J cap direction magnetic field लगाया, तो जे केप में देखो मैग्नेटिक फील्ड करंट ऐसे, तो इस पे फोर्स किधर लगेगा, अब इन पे फोर्स की डायरेक्शन देखना, इस पे फोर्स लगेगा ऐसे, इस पे फोर्स लगेगा ऐसे, ये दोनों फोर्स जो हैं वो एक दूसरे के इक्वल है, अपोजिट, और इनकी लाइन ऑफ एक्शन भी सेम है, तो इन दोनों का फोर्स का इफेक्ट भी कैंसिल होगा और टॉर्क का इफेक्ट भी कैंसिल होगा। इसी तरह से ये जो वायर है इस पे फोर्स देखो कैसे आएगा, इधर की तरफ, और इस वायर पे फोर्स इधर की तरफ। अब ये फोर्स भी एक दूसरे से कैंसिल हो रहा है, ये फोर्स भी एक दूसरे से कैंसिल हो रहा है, साथ में इनकी लाइन ऑफ एक्शन भी सेम है, इनकी लाइन ऑफ एक्शन भी सेम है, इसका मतलब इनके टॉर्क भी नहीं आएँगे। जब टॉर्क नहीं आएँगे तो नेट टॉर्क की कोई डायरेक्शन नहीं होगी, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, आते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे, सेकंड पैराग्राफ। तो इसमें आपको एक सीरीज आरएलसी सर्किट गिवन है, लेकिन इसमें इंडक्टिव कॉइल का भी एक रेजिस्टेंस आपको दिया गया है। तो इस वजह से अब अपने पास जो सर्किट का नेट रेजिस्टेंस है वो नेट रेजिस्टेंस कितना हो गया, R one plus R two, forty four plus thirty six बराबर एटी, एक्स सी कितना हो गया थर्टी, एक्सएल कितना हो गया नाइनटी, ठीक है। अब इस तरह से जब अपने पास सर्किट बन गया तो इस सर्किट में आप देखेंगे कि टोटल एक्स कितना आ रहा है, X net आ रहा है 90 माइनस थर्टी that is 60। तो अब इस केस में 60 आ गया, तो इसके बाद पोटेंशियल डिफरेंस आ गया इसके बाद। तो अब यहाँ पे देखो आप, अपन से क्या पूछा, potential difference across the coil. तो कोइल में देखो इस कोइल को अपन अलग से ड्रॉ करेंगे तो इसका एक रेजिस्टेंस शो करना पड़ेगा ना 36। तो सबसे पहले करंट निकालते हैं, करंट क्या हो जाएगा V by Z। V कितना है 200, Z कितना है, Z आ जाएगा R square plus X square, तो 200, R कितना है 80 प्लस 60 का स्क्वायर, तो ये Z हो जाएगा मेरे पास 200 डिवाइड बाई 100 यानी कि 2। 2 तो क्या आ जाएगा इसमें I की वैल्यू आ जाएगी। अब जैसे 2 I की वैल्यू आएगी तो इस I की वैल्यू के बाद अपन को केवल इस इंडक्टर कोइल में निकालना है ना, तो इस इंडक्टर कोइल को अलग से बना दो। इसका 90 तो क्या है वोल्ट इंडक्टेंस और रिएक्टेंस, और 36 इसका ये, तो इसमें जो VL पे ड्रॉप आएगा वो कितना आएगा 180, क्योंकि करंट की वैल्यू 2 है ना। और इसमें जो VR पे ड्रॉप आएगा वो कितना आएगा 36 इंटू टू, तो ये आ गया अपने पास। तो 180 और 72 ये अपने पास आ जाएगा। तो अब इसमें नेट कैसे निकालोगे, तो V L square plus V R square यही हो जाएगा इसका टोटल। ध्यान रखना इसमें टोटल ऐड नहीं करना है, क्योंकि ऐड करना नहीं होता है, हमेशा फेज वाइज ऐड होते हैं। तो वी एल कितना अपने पास 180 का स्क्वायर प्लस 72 का स्क्वायर। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेटली इसमें 18 तो आपका बाहर निकल जाएगा। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर 100 और 4 का स्क्वायर 16, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 116। तो 18 इंटू वन सिक्सटीन रूट में। अब 121 का कितना होता है, 11 होता है, तो 11 से थोड़ा सा कम होगा, तो 18 इंटू 11 से थोड़ा सा कम 10.8 मान लो, तो अप्रोक्सीमेटली 194 आपका आंसर बन जाएगा। ओके बेटा, तो ये सिंपल यहाँ पे देखो अपन ने नेट रिएक्टेंस निकाल के Z निकाल के I निकाल लिया और फिर से इंडक्टर को अलग सॉल्व कर लिया। ओके, नोट करें इसको। अब इसमें आपसे टोटल पावर कंजम्पशन पूछा है, तो टोटल पावर कंजम्पशन, पावर क्या होता है अपने पास, V R M S I R M S cos phi. तो वी आर एम एस कितना है 200, I R M S कितना है, I R M S है और 2, कॉस फाई कितना हो जाएगा आर, आर कितना है बेटा 100 और जेड कितना है 100, ये आर बाई जेड होता है ना कॉस फाई की वैल्यू, तो कितना आ जाएगा इससे देखो ये खत्म, तो ये हो जाएगा मेरे पास 320 वाट, ठीक है। तो 320 वाट यहाँ पे आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ का फर्स्ट ऑप्शन। ओके बेटा, तो ये हो गया कंप्लीट। अब इसमें आपको अगले क्वेश्चन में एक, अ, क्रॉस सेक्शन दिया हुआ है, सिलेंड्रिकल क्रॉस सेक्शन में एक मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है। इस मैग्नेटिक फील्ड में आपने एक पार्टिकल को रखा और ये पार्टिकल जो है वो कांस्टेंट रेडियस पे घूम रहा है, लेकिन इसमें जो है ना वो बोल रहे हैं कि स्पीड जो है वो, अ, मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज हो रहा है 2% से। तो इसमें देखो अब आपसे है ना मैग्नेटिक फील्ड वो इंक्रीज कर रहे हैं 2% से, तो स्पीड का इंक्रीमेंट जो है वो किस रेट से होगा। अब देखो स्पीड का भी मैग्नेटिक फील्ड तो इंक्रीज कर नहीं सकता, स्पीड इंक्रीज करने का काम होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, तो यहाँ स्पीड कौन इंक्रीज करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ही तो इंक्रीज करेगा। मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स है एफ ई, वही इसको एक एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। एफ ई क्या होता है, क्यू ई, इधर लिख दूँगा मैं D V by D T. अब देखो सबसे पहले E dot D L equals to A D B by D T, ये होता है ना अपने पास एक फॉर्मूला। तो ई डी एल क्या हो जाएगा, two pi R pi R square D B by D T. तो इस केस में ये ई की वैल्यू क्या हो जाएगी अपने पास, R by two D B by D T. तो इस केस में M D V by D T. तो इससे देखो मेरे पास यहाँ पे, आ, ये मेरे पास एक D V by D T की इक्वेशन यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। अब इस केस में आर की वैल्यू को अगर अपन रिप्लेस कर दें तो देखना यहाँ पे Q by two, are क्या होता है, आर होता है M V upon Q B, है ना, D B by D T अपनी जगह लिखा हुआ है, और ये क्या है D V by D T, तो डी टी से डी टी खत्म, है ना। तो ये हो जाएगा मेरे पास D B upon B, D V upon V, और क्यू से क्यू खत्म, और यहाँ पे क्या जाएगा अपने पास हाफ। अब देखो मैग्नेटिक फील्ड का चेंज कितना दिया है, 2% दिया ना, तो 2% का चेंज इसको 100 से मल्टीप्लाई करो तो परसेंटेज चेंज में कन्वर्ट हो जाएगा ना, हाफ इस डेल्टा we percent. तो डेल्टा we percent कितना हो जाएगा, 1%। ये तो आ गया अपना मैग्नेटिक फील्ड का, अ, चेंज होने से स्पीड में कितना चेंज आएगा। एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने से डायरेक्टली स्पीड चेंज नहीं होगी, मैग्नेटिक फील्ड जो चेंज हो रहा है वो एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, और वो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉजिटिव चार्ज पे, देखो आप मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा रहे हो ना, तो इसका मतलब इसमें इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज प्रोड्यूस होगा। तो एंटी क्लॉकवाइज जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा यहाँ पर, वो एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रिक फील्ड ही इसकी स्पीड को बढ़ाएगा। ओके, अब इस क्वेश्चन के, अ, पैराग्राफ के अगले पार्ट में बोला गया कि इस, अ, क्वेश्चन में चार्ज किस रेट से बढ़ेगा। देखो, अ, आर जो होता है वो क्या होता है, M V by Q B. तो हम वी लिख सकते हैं क्यू इक्वल्स, अ, ऐसे लिखेंगे कि Q B equals to M by R V. अब देखो एम बाई are तो एक कांस्टेंट टर्म है ना, क्योंकि रेडियस कांस्टेंट है, पहले ही बोल दिया। तो अब इसको आप ऐसे लिख सकते हो परसेंटेज, अ, चेंजेस के फॉर्म में, जो एरर वाला मेथड होता है, delta Q percentage plus delta B percentage equals to delta V percentage, है ना। अब क्यू का परसेंटेज जो है वो आपसे पूछा है, वी का परसेंटेज जो है वो कितना आया था, 1% आया था, बी का परसेंट कितना था, 2%, और क्यू का परसेंटेज चेंज आपसे पूछा है। तो इससे डेल्टा क्यू परसेंटेज कितना आ जाएगा आपके पास, minus one percent. Minus one percent का मतलब क्या है, decrease by 1%, fourth option. तो इस केस में फोर, अ, वन परसेंट से जो है इसका चार्ज कम होना चाहिए, है ना, तभी तो रेडियस कांस्टेंट रह पाएगी। देखो स्पीड बढ़ रही है, इसका मतलब कंफर्म है मास सेम है, स्पीड बढ़ रही है, इसका मतलब फोर्स तो लग रहा है। फोर्स किसने लगाया, इलेक्ट्रिक फील्ड ने। तो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगाएगा, है ना, तो स्पीड बढ़ेगी। अब बी भी चेंज हो रहा है, स्पीड भी चेंज हो रही है, बट are change नहीं हो रहा है, इसका मतलब चार्ज को चेंज होना ही पड़ेगा। ओके, तो अच्छा क्वेश्चन है, नोट करें एक बार इसका सॉल्यूशन। बच्चों हम आते हैं सेक्शन बी पे। सेक्शन बी में बात करते हैं एमसीक्यूज की। एमसीक्यू में हमारा पहला एमसीक्यू है जिसमें आपको एक सर्किट गिवन, आरसी सर्किट, और इसके लिए, अ, डिफरेंट डिफरेंट चीजें पूछी गई है। तो सबसे पहले अपन इसको एक बार टी बराबर जीरो पे सॉल्व करके देखते हैं। तो टी बराबर जीरो पे देखो सर्किट में क्या होगा, इस तरह से कैपेसिटर क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा ना, शॉर्ट हो जाएगा टी बराबर जीरो पे। तो, तो ये R one, R two, R three, तो इस केस में जो करंट जाएगी सेल से वो कितनी जाएगी, आई। तो आई कितना हो जाएगा, V upon R one plus R two parallel R three. तो ये कितना हो जाएगा, V upon R plus R by two, मतलब कि two V upon three R. ध्यान रखना इस केस में जब सर्किट में करंट होती है वो मैक्सिमम होती है ना, तो मैक्सिमम करंट जो सर्किट की है वो कितनी है, आर थ्री। अब आर थ्री इसकी जो करंट, अ, सॉरी सर्किट की जो करंट है वो क्या है, रेजिस्टेंस। इस केस में देखो आपका ये आर मिनिमम है तो करंट मैक्सिमम आएगी, तो करंट मैक्सिमम कितनी आ जाएगी इस केस में, अ, इतनी। अब मैक्सिमम करंट जो है वो इतनी है, तो ये इसमें से फिर I three में से कितनी जाएगी, ये जाएगी आई बाई टू, क्योंकि यहाँ से करंट दो हिस्सों में बढ़ जाएगी ना, बराबर रेजिस्टेंस थे इसलिए, तो आई बाई टू मतलब कि वी बाई थ्री आर। तो इस केस में से जो ये I three है, ये तो स्टडी स्टेट के केस में अपन ने देख लिया ना। अब इसके बाद अपन सॉरी टी बराबर जीरो पे देख लिया। अब स्टडी स्टेट की बात करते हैं, तो स्टडी स्टेट में क्या होगा, देखो स्टडी स्टेट के लिए अपन को इस रजिस्ट कैपेसिटर को ओपन करना है, तो कैपेसिटर को ओपन कर दिया अपन ने। अब स्टडी स्टेट में केवल कौन कनेक्टेड है, आर थ्री और आर वन, तो जो करंट जाएगी स्टडी स्टेट में वो इस तरह से फ्लो होगी। तो आई स्टडी स्टेट क्या हो जाएगा, V upon R two plus R one plus R three, यानी कि V upon R plus R, यानी कि V by two are. अब देखो इसमें इनिशियल टाइम पे करंट कितनी थी आर थ्री में, V by three are, और फाइनल स्टडी स्टेट में करंट कितनी है, V by two R. Steady state में करंट जो है वो इनिशियल करंट से ज्यादा है, मतलब मैक्सिमम करंट कितनी है, V by two R. Minimum current R three में कितना है, V by three are, ये भी सही है। तो मैक्सिमम करंट कब आएगी, ये आएगी स्टडी स्टेट टी बराबर इनफाइनाइट पे, और ये कब आएगी मिनिमम करंट, ये आएगी टी बराबर जीरो पे, है ना। ध्यान रखना, कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि मैक्सिमम करंट जो है वो तो टी बराबर जीरो पे होती है, वो कैपेसिटर वाली ब्रांच का मैक्सिमम होता है। अपन जब करंट की इक्वेशन लिखते हैं आई बराबर I naught e to the power minus T by R C, वो कैपेसिटर की करंट की इक्वेशन होती है, यहाँ उन्होंने आर थ्री की करंट पूछा है, ठीक है। और मैक्सिमम चार्ज ऑन कैपेसिटर, देखो इनफाइनाइट टाइम में जो आर थ्री पे ड्रॉप होगा, क्यू कैसे निकालोगे आप, क्यू हो जाएगा सी इंटू वी सी, और सी वी सी को कौन सा मिलेगा, आर वी थ्री का जो ड्रॉप है वो मिलेगा। ये हो जाएगा V by two R, I into R से निकालोगे कितना हो जाएगा सी वी बाई टू। तो इसका मतलब सी वी बाई टू ये मैक्सिमम चार्ज स्टोर हो जाएगा। ये बोल रहे हैं कि are to are three पे पोटेंशियल इतने टाइम पे सेम है फर्स्ट ऑप्शन में। देखो फर्स्ट ऑप्शन में हम ये बोल सकते हैं कि ये दोनों ब्रांचेस पैरेलल में है ना, तो किसी भी टाइम पे कैपेसिटर और are to पे ड्रॉप मिला करके आर थ्री पे ड्रॉप के इक्वल होगा। अब शुरुआत में कैपेसिटर जब शॉर्ट था, टी बराबर जीरो पे वीसी जीरो था, मतलब हम बोल सकते हैं V2 और V3 बराबर थे। लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा तो क्या होगा, वीसी बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा तो वीसी, अ, बढ़ेगा, वीसी बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है VR2 घटेगा, और VR2 घटेगा तो फिर तो वो R3 से कम हो जाएगा ना, तो अपना पहला ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। ओके, तो ये अपना सेकंड थर्ड फोर्थ इसके करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे। एक बार सॉल्यूशन नोट करें बच्चों, वीडियो पॉज कर लें। अगला क्वेश्चन आता है, अगले क्वेश्चन में आपको एक सर्किट गिवन है, इस सर्किट में देखना ये जो सेवन ओम है ना, ये सेवन ओम के दोनों पॉइंट्स जो हैं बी और डी, वो सेम पोटेंशियल पॉइंट है। तो इसका मतलब सर्किट को देखकर हम बोल सकते हैं कि सेवन ओम पे पोटेंशियल ड्रॉप जीरो है, मतलब सेवन ओम की करंट कितनी आएगी, जीरो। ये तो क्लियर है, तो सेवन ओम पे करंट जीरो आ जाएगी। फिर ये बोल रहे current through six ohm resistance is two ampere. देखो अब ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल में है ना, तो इधर करंट जाएगी, ये भी पैरेलल में और ये भी पैरेलल में, तो इसमें करंट जाएगी फोर एम्पियर और इसमें करंट जाएगी टू एम्पियर। तो ये फोर एम्पियर टू एम्पियर अपना सेकंड थर्ड ऑप्शन इसके और फोर्थ ऑप्शन तीनों सही हो जाएंगे। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है तो, है ना। फिर उसके बाद अपन बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। तो थर्ड क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे very long solenoid perpendicular to page, मतलब इस तरह से सोलेनॉइड को रखा गया है, इस तरह से, है ना। और इसमें magnetic field into the page whose magnitude increase with time, this introduce induce an EMF conducting wire loop around the solenoid. अब ये एक वायर लूप है, है ना, इसमें बीच में आपने दो बल्ब लगा दिए इस तरह से, तो ये दो बल्ब लगे हुए हैं, है ना। अब देखो इसमें मैग्नेटिक फील्ड जो है ना वो टाइम के साथ क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, है ना। तो इस केस में देखना सोलेनॉइड प्लेस परपेंडिकुलर, इसमें इंक्रीज हो रहा है विद टाइम, ये लिखा हो ना मैग्नीट्यूड इंक्रीज विद टाइम। तो टाइम के साथ जब मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होगा तो एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा। वो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, इस बढ़ते हुए मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करेगा, तो इस तरह से बनेगा। तो इसमें जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है वो पहले इस तरह से बन रहा था, ठीक है, जब ये वायर नहीं था जब, ठीक है, तो दोनों बल्ब जल रहे थे। अब उसके बाद जब आपने वायर लगा दिया तो वायर लगने के बाद क्या होगा इस केस में, ये इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना वो पूरे इस बाहर वाले वायर के थ्रू जाएगा। तो ये पूरे इस वायर में इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से, इस तरह से अब करंट फ्लो करवाएगा, ठीक है, क्योंकि करंट जो है ना वो अपने लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करना चाहेगी। तो यहाँ तो वायर बल्ब का रेजिस्टेंस आ गया और इसमें जो है वो रेजिस्टेंस नहीं है इसमें तो, है ना, तो इस वाले वायर के थ्रू ये करंट जाएगी ना, तो ए जो है वो तो काम करता रहेगा। इवन अब जो सारी करंट है वो ए से पास हो रही है और बी जो है, है ना, यहाँ पे सारा वोल्टेज बटा था पहले दो बल्ब में, अब अकेला वोल्टेज ए खा लेगा तो ए की ब्राइटनेस तो बढ़ जाएगी और बी जो है वो उस वो खत्म हो जाएगा ना, मतलब उसकी ब्राइटनेस खत्म हो जाएगी। ओके, उसके आते हैं अपन फोर्थ क्वेश्चन पे। अच्छा, हम आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको एक conductor located in magnetic field along the inward normal to the plane of figure, the magnetic field start diminishing, मतलब ये टाइम के साथ कम हो रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड अगर टाइम के साथ कम हो रहा है इसमें, तो इस केस में जो करंट आएगी वो इस तरह से आएगी मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करे, है ना। तो करंट जो है वो इस आउटर कोइल में हमेशा मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करने वाली डायरेक्शन में बहेगी। तो ये मैग्नेटिक फील्ड अपना फ्लक्स अंदर की तरफ बनाएगी ताकि एक्सटर्नल फील्ड को सपोर्ट कर सके, बट उसके अपोजिशन के लिए फिर ये अंदर वाली कोइल अपोजिट करंट फ्लो करवा देगी। तो बाहर वाली कोइल में करंट क्लॉकवाइज और अंदर वाली कोइल में करंट एंटी क्लॉकवाइज। तो पी पॉइंट पे क्लॉकवाइज क्यू पॉइंट पे एंटी क्लॉकवाइज और आर पॉइंट पे जीरो, क्योंकि ये पार्ट में कोई करंट नहीं फ्लो होगी, ये पोटेंशियली इक्वल होंगे दोनों, है ना, पॉइंट जो होंगे, ठीक है। तो आर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होगा ना, इसलिए उसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगी। फाइनली इसका फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद अपन बात करते हैं next, LCR series circuit phasor of current I and applied voltage जो है वो आपको दिया गया है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, V की इक्वेशन तो देखो आपको V बराबर V naught sine omega t दी हुई है और I जो है वो करंट वाइज आगे चल रहा है, तो I naught sine phase wise आगे चल रहा है ना, omega t plus pi by three. तो इस केस में I जो है वो I naught sine omega t plus pi by three, ये गिवन है ना। अब इसके बाद अपन बात करेंगे तो सबसे पहले टाइम की वैल्यू देखते हैं ना। टाइम जो है वो ये दिया हुआ है, इससे अपन ओमेगा टी निकाल ले क्या, ओमेगा टी आएगा पाई बाय टू। तो पाई बाय टू की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे एक बार पावर जो है वो power at t equals to pi by two omega, तो क्या होता है, इंस्टेंटेनियस पावर वोल्टेज और आई का मल्टीपल होता है। वोल्टेज क्या हो जाएगा, ओमेगा टी की value sine pi by two one हो जाएगा और ये हो जाएगा I naught sine pi by two plus pi by three. तो sine pi by two plus pi by three मतलब कि साइन वन फिफ्टी, साइन 150 कितना होता है, साइन 150 होता है हाफ। तो ये पावर आएगी V naught I naught by two, जो कि पॉजिटिव पावर है। तो ये नेगेटिव दिया है ना इसने, गलत हो गया है, तो पावर तो पॉजिटिव आ रही है। फिर जीरो से लेके टू पाई बाई थ्री, अब ये टाइम कितना आ रहा है देखो, इस टाइम को एक बार देख लेते हैं। ओमेगा टी इससे आएगा टू पाई बाई थ्री। अब टू पाई बाई थ्री तो ये है, अगर आप अगला पाई बाई थ्री भी जोड़ते हो तब जाके करंट केवल जीरो होगी। मतलब इस टाइम से पहले तक जो है वोल्टेज कंटिन्यूअसली पॉजिटिव है और करंट जो है वो भी कंटिन्यूअसली पॉजिटिव है, तो इसका मतलब पावर जो है थ्रू आउट इंटरवल में पॉजिटिव होगी। फाइव पाई बाई, इस पे एक बार ओमेगा टी निकालो, इसका ओमेगा टी कितना आ रहा है five pi by six. Five pi by six पे देखो जो फाइव पाई बाई सिक्स है उस पर वोल्टेज नेगेटिव आ जाएगा बट करंट पॉजिटिव आएगी, तो इस पे वोल्टेज जो है वो नेगेटिव एंड करंट पॉजिटिव, तो फाइनली क्या होगा, टोटल पावर नेगेटिव हो जाएगी इस केस में। उसके बाद ओमेगा को अगर आप हल्का सा बढ़ाते हो, देखो ओमेगा अभी देखो यहाँ पे करंट आगे है ना, है ना, आई जो है वो लीड कर रहा है, लीड कर रहा है मतलब एक्स ही ज्यादा है किससे, एक्सएल से, ठीक है।
तो इसका मतलब जो एक्स नेट है उसको आपने कैसे लिखा होगा, XC माइनस XL लिखा होगा। अब जब आप ओमेगा को वो थोड़ा सा बढ़ा रहे हो, ज्यादा नहीं बढ़ा रहे हो, ओमेगा को अगर आप थोड़ा सा बढ़ाओगे तो XL बढ़ेगा और XC घटेगा। तो देखो ये चीज को आपने थोड़ा सा कम कर दिया, ये चीज को आपने थोड़ा सा बढ़ा दिया, थोड़ा सा ही बढ़ाया लेकिन ज्यादा नहीं बढ़ाया, है ना। मतलब कि अभी भी X जो है वो डोमिनेटिंग तो कैपेसिटेंस ही, लेकिन जो डोमिनेंस था ना वो कम कर दिया अपन ने कैपेसिटेंस का, कहने का मतलब। तो इसका मतलब इस केस में फाई जो है वो थोड़ा सा रिड्यूस होगा, जो कि सही बात है। तो मेरा फोर्थ ऑप्शन सही हो गया, मेरा थर्ड ऑप्शन सही हो गया, मेरा सेकंड ऑप्शन भी इसमें सही हो गया। ओके, नोट कर लें एक बार इसका सॉल्यूशन। अब इसके बाद एक कंडक्टिंग वायर आपको दिया हुआ है और आपको यहाँ पे एल लेंथ और एम मास के एक रॉड को आपने दो पैरेलल, अ, रेल्स पे बिना फ्रिक्शन के चलाया है। पटरियां जो है वो सी कैपेसिटेंस से जुड़ी है, आपको, अ, बी मैग्नेटिक फील्ड गिवन है क्रॉस में और कांस्टेंट फोर्स एफ लगा रहे हैं। देखो अब इस केस में मान लिया अपन ने सी कैपेसिटेंस है और इसमें I current अगर फ्लो हो रहा होगा तो जो आई है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, D Q by D T को, और क्यू का मतलब क्या हो जाएगा, सी इंटू we voltage, और वोल्टेज क्या हो जाएगा, बी एल वी। तो अल्टीमेटली I जो है वो क्या हो जाएगा, सी बी एल, ये तो एक कांस्टेंट पैरामीटर है, D V by D T, इसका मतलब आई कितना हो जाएगा, सी बी एल ए। ठीक है, अब हमें पता है जो लेंज का रूल है, जैसे मान लो ये इधर आगे जाएगी, इस पे प्लस माइनस ऐसा आनेगा तो करंट यूं फ्लो होगी, करंट यूं फ्लो होगी तो इस पे एक लेंज के हिसाब से मैग्नेटिक फोर्स पीछे लगेगा ना, मैग्नेटिक फोर्स कितना पीछे लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स पीछे लगेगा I L B. तो I L B को मैं लिखूंगा आई की value B L C A into B L, तो ये कितना हो जाएगा B square L square C A. अब इसमें देखो फोर्स नेट क्या हो जाएगा, external force minus magnetic force क्या हो जाएगा, M into A F minus B square L square C A. तो इससे ए कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा F upon F upon M plus B square L square C. ठीक है, तो ये रॉड जो है वो इतने एक्सेलरेशन से जा रही है। There is constant charge on capacitor. देखो चार्ज कांस्टेंट नहीं रहेगा, क्यों? क्योंकि अगर करंट फ्लो हो रहा है तो करंट तो चार्ज को लेके आएगी ना कैपेसिटर के पास में, तो इस करंट की वजह से कैपेसिटर का चार्ज जो है वो टाइम के साथ बढ़ेगा। ठीक है, और अपन ने बोल दिया कि एक्सेलरेशन आ रहा है, एक्सेलरेशन आ रहा है मतलब रॉड की स्पीड भी बढ़ेगी, तो इस केस में रॉड की स्पीड कांस्टेंट नहीं है, रॉड की स्पीड बढ़ती जाएगी, तो अपना कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा इसका, टू और फोर, है ना। तो यहाँ पे अपना ये मल्टीपल चॉइस वाला सेक्शन भी कंप्लीट होता है। ओके, वन नोट कर लें यहाँ तक। बच्चों हम आते हैं हमारे सेक्शन डी पे, जिसमें आपका इंटीजर चॉइस, इंटीजर क्वेश्चन दी गिवन है। इसमें आपको सबसे पहले आपको एक डायग्राम गिवन है। इस डायग्राम में आपको ओरिजिन पे जो जेड कंपोनेंट है, है ना, उसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो देखो ओरिजिन पे जेड कंपोनेंट डायग्राम किसके वजह से आएगा पहले देख लेते हैं। ये जो वायर है सेमी सर्कुलर वायर अपना फील्ड किधर बनाएगा, देखो ये जो वायर है ना आई वाला, इसमें करंट ऐसे आ रही है सेमी इनफाइनाइट, इसका जो फील्ड बनेगा वो ऐसे बनेगा, ऐसे ऐसे, मतलब ये तो आएगा जेड में। तो इस सेमी इनफाइनाइट की वजह से कितना फील्ड आ जाएगा, mu naught I upon four pi D, semi infinite है ना इसलिए four pi D minus K cap. अब ये जो वायर है ना, इसका फील्ड जो है वो जेड एक्सिस में नहीं आएगा, वो आएगा एक्स के अपोजिट। एक्स के अपोजिट मतलब माइनस आई कैप में। तो mu naught I upon two R, ये तो एक लूप का होता है, और उसका भी three by fourth minus I cap. अब जो यहाँ पे फील्ड है ना, ये जो वायर है ना, इस वायर का जो फील्ड आएगा, ये जो यहाँ पे इस प्लेन में वायर है, ये देखो वायर वाई जेड प्लेन में ना, अब ये वायर वाई जेड प्लेन में है तो ये अपना फील्ड तो वाई जेड प्लेन के परपेंडिकुलर प्रोड्यूस करेगा, तो इस वायर का फील्ड भी आई केप में ही आएगा, है ना। तो इस वायर का फील्ड आएगा आई केप में। तो देखो ये दोनों जेड डायरेक्शन में, तो ये जेड कंपोनेंट केवल क्या है, ये है ना बी जेड कंपोनेंट, तो B Z component mu naught की value four pi ten power minus seven divide by four pi, I की वैल्यू कितना है टेन, और आई की वैल्यू कितना है टेन एम्पियर, और डी कितना है, आर जो है वो टू मीटर है, तो फोर पाई से फोर पाई खत्म, फाइव, तो कितना हो जाएगा five ten power minus seven, तो फाइव टेन पावर माइनस सेवन ये अपने यहाँ पे के की वैल्यू आ जाएगी। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव। ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फिर उसका आता है अपन अगले क्वेश्चन पे। Two ideal parallel plate capacitor are placed in series and connected to a constant voltage source of V naught volt. One of the capacitor is completely immersed in a liquid dielectric constant K. देखो अब इसमें क्या है, ध्यान समझना। एक इस तरह से अपने पास एक कैपेसिटर था, उसको अपन ने एक V naught cell के साथ कनेक्ट किया, तो इसमें कितना वोल्टेज आएगा, आधा आधा बटेगा, V naught by two और V naught by two. फिर उसका दूसरा जो कैपेसिटर है उसमें अपन को देखो, अपन ने क्या करा, एक कैपेसिटर को डाइलेक्ट्रिक में डाल दिया, तो ये कैपेसिटर पूरा डाइलेक्ट्रिक में डूबा हुआ है, तो इसका कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा के टाइम्स ऑफ सी, है ना, और ये हो जाएगा सी। अब हमें पता है कि जो कैपेसिटेंस का रेशियो है, कैपेसिटेंस का रेशियो क्या है, के इज टू वन, तो हमें पता है सीरीज में डेल्टा we जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है सी पे, तो डेल्टा we का रेशियो क्या आ जाएगा वन इज टू K, मतलब कितना आएगा मेरे पास, इसको मैं सेकंड कैपेसिटर मान लेता हूँ, इसको फर्स्ट मान लेता हूँ। तो V2 कितना हो जाएगा, V के मुझे वन प्लस के हिस्से करने हैं और उसमें से के हिस्से मुझे किसको देने हैं, इसको। तो V2 में देखो अभी ये K upon K plus one, तो n की जगह क्या आ रहा है, वन आ रहा है ना, तो n की जगह आ रहा है वन, ये आ गया अपना आंसर। ओके, फिर उसका आएगा सेकंड ऑप्शन के बाद अगला third, a piece of wire carrying a current of 6 ampere is bent to in the form of a circular arc of radius 10 and it is subtend an angle 120 at center. If the magnetic field due to the piece of wire at center is 0.63 y, then find the value of y. तो एक बार देखते हैं, यहाँ पे एक वायर जो है उसको आपने सर्कुलर आर्क में ऑफ रेडियस 10 मीटर में कन्वर्ट किया हुआ है, ठीक है, जस्ट अ मिनट। तो देखो यहाँ पे 6 के वायर को आपने सर्कुलर आर्क जो कि अपने सेंटर पे कितना एंगल बना रहा है, 120 है ना, तो 120 का एंगल बना रहा है ये अपने सेंटर पे, इस तरह से आपने इसको मोड़ा हुआ है। अब 120 का एंगल बना रहा है तो इसके सेंटर में magnetic field mu naught I upon two R, ये तो पूरे वायर की वजह से होता है, 120 बाई 360 कर दो आर्क की वजह से, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा mu naught I upon six R. अब म्यू नॉट की वैल्यू कितनी होती है, four pi ten power minus seven. उसके अलावा फिर यहाँ पे क्या जाएगा अपने पास, फोर पाई, आई की वैल्यू कितना गिवन है, आई की वैल्यू गिवन है सिक्स एम्पियर, टू सिक्स की जगह सिक्स, और आर कितना है अपने पास, आर है अपने पास यहाँ पर, हम्म, टेन सेंटीमीटर, मतलब कि पॉइंट वन है ना। तो देखो सिक्स से सिक्स खत्म, तो ये कितना आ जाएगा forty pi ten power minus seven, तो ये हो जाएगा अपने पास pi four pi into ten power minus six. अब पाई की वैल्यू कितना होता है, पाई की वैल्यू होती है अपने पास three point one four ten power minus six, कितना हो जाएगा fifty six, twelve point fifty six ten power minus six. अब इसमें अगर अपन देखें पॉइंट सिक्स, इसको ट्वेल्व पॉइंट सिक्स कर दूं क्या मैं अंदाज से, तो इसको मैं ट्वेल्व पॉइंट सिक्स कर दूंगा टेन पावर माइनस सिक्स, इसको मैं one point two six into ten power minus six कर दूंगा। अब वन पॉइंट टू सिक्स को मैं क्या करूंगा, पॉइंट सिक्स थ्री इंटू वाई, और ये माइनस फाइव हो जाएगा ना, टेन पावर माइनस फाइव। तो y की वैल्यू क्या रहेगी इसका अंदर, टू। भाई y to से पॉइंट सिक्स थ्री को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वन पॉइंट टू सिक्स आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो इसका नियरेस्ट इंटीजर आंसर आएगा वो कितना आएगा, पॉइंट टू आ जाएगा। ओके, फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में एक बार आप इसको नोट कर लें बेटा। फोर्थ क्वेश्चन में देखिए आपको एक सर्किट गिवन है, इसमें कंडक्टिंग वायर है एच ई जो कि मूव कर रहा है स्पीड we से, कांस्टेंट स्पीड है। अब जब इसकी स्पीड कांस्टेंट है तो उसमें देखो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से यहाँ पे एक प्लस माइनस पोलैरिटी बनेगी, तो इस वजह से यहाँ पे ये पोलैरिटी कांस्टेंट है तो इसमें करंट फ्लो होगा ना, तो इसमें तो करंट आ जाएगा। लेकिन जब इसमें कांस्टेंट वोल्टेज है तो यहाँ पे भी चार्ज कितना है, चार्ज तो Q बराबर CV होता है ना। अब इस पे चार्ज कांस्टेंट है, है ना, क्योंकि इसका वोल्टेज कांस्टेंट तो चार्ज भी कांस्टेंट है, अब है ना, V, uh, velocity constant, इसका मतलब जो इंड्यूस्ड ईएमएफ आया था वो भी कांस्टेंट आया। अगर BLV अगर कांस्टेंट आ रहा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा इस केस में, BLV अगर कांस्टेंट है तो इसका मतलब ईएमएफ कांस्टेंट है तो चार्ज ऑन कैपेसिटर वो क्या हो जाएगा, C into B L V, ये भी क्या हो जाएगा कांस्टेंट। तो चार्ज अगर कांस्टेंट है तो dQ by dt क्या हो जाएगा, C B L D V by D T. अब dV by D T zero है, इसका मतलब dQ by dt भी जीरो। तो कैपेसिटर वाली ब्रांच की करंट कितनी हो जाएगी, H K D E. H K D E इस ब्रांच में कोई करंट फ्लो नहीं होगा ना, तो ये अपना जीरो आंसर आ जाएगा इसका। तो उसके बाद आते हैं अपन फिफ्थ क्वेश्चन पे, एक बार नोट करें इसको। अब फिफ्थ क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे एक सर्किट गिवन है और आपको इसमें बोला है कि पॉइंट फाइव का डिफरेंस इस पूरे सेक्शन में आ रहा है। करंट की वैल्यू कितना दिया आपको, करंट दिया हुआ है पॉइंट वन, रेजिस्टेंस दिया हुआ पॉइंट टू, सॉरी करंट पॉइंट five है। तो देखो हम ये बोल सकते हैं कि V A minus V B में दो चीजों का रोल होगा, एक तो हो जाएगा वी एल और एक हो जाएगा we are. V L क्या हो जाएगा L D I by D T और we are क्या हो जाएगा आई इंटू are, और ये कितना है पॉइंट फाइव। तो पॉइंट फाइव एल इसकी वैल्यू आठ, आई कितना है पॉइंट फाइव इंटू पॉइंट टू कितना आएगा पॉइंट वन, तो point five minus point one upon eight कितना हो जाएगा पॉइंट फोर डिवाइड बाई आठ, चार सौ बटा आठ, टेन पावर माइनस थ्री। तो ये कितना हो जाएगा अपने पास इसमें आपसे इंडक्टेंस मिली हेनरी में पूछा गया ना, तो मिली हेनरी में इंडक्टेंस कितना हो जाएगा, पचास इंटू टेन पावर माइनस थ्री, तो फिफ्टी मिली हेनरी हो जाएगा अपना आंसर। तो इस केस में आपका आंसर हो जाएगा फिफ्टी मिली हेनरी। कोई कंफ्यूजन इसमें? उसके बाद अपन आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। तो एक बार यहाँ तक नोट करें इसको। लास्ट क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे एक, एक यहाँ पर, अ, वायर गिवन है जो कि इस तरह से मूव कर रहा है, और इस वायर का खुद का रेजिस्टेंस कितना है, खुद का रेजिस्टेंस भी यहाँ पे दिया हुआ है टू ओम। तो यहाँ पे, अ, फोर्स क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा I L B, है ना। ये जो फोर्स है इतना ही फोर्स हमें लगाना पड़ेगा ना। तो फोर्स अब I L B कितना लगाना पड़ेगा, तो देखो सबसे पहले यहाँ पे इसका इक्विवेलेंट सर्किट बनाते हैं अपन। ये सिक्स और थ्री तो पैरेलल में है ना, तो टू थ्री सिक्स और ई एम एफ कितना है बी एल वी। तो सबसे पहले तो करंट देख लेते हैं, करंट कितनी आ जाएगी, E M F upon two three parallel six, E M F कितना है B L V upon two plus two, B कितना है टू, एल कितना है वन, वी कितना है टू फोर, तो फोर से फोर खत्म। आई की वैल्यू तो रहेगी वन, है ना, तो आई कितना आ रहा है वन आ गया। अब जैसे ही आप वन रखोगे, लेंथ की वैल्यू कितनी दी रखी अपन को वन, और बी कितना देखा है टू, तो यहाँ पे जो फोर्स रिक्वायर्ड है वो फोर्स रिक्वायर्ड कितना आ जाएगा अपने पास टू आ जाएगा। ओके बच्चों, तो ये अपना यहाँ पे एक इजी सा पार्ट कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों का पेपर काफी अच्छा होगा। एक बार अपने सॉल्यूशंस को नोट करें। Okay, thank you, all the best.